सिर्फ रात में ये एक पत्ता इस तरह से लगा लें और शुगर रोग को हमेशा हमेशा के लिए जड़ से खत्म करें। शुगर रोग से हमेशा के लिए छुटकारा पाएं। डायबिटीज रोग का इलाज परिणाम के साथ। नमस्कार दोस्तों, दोस्तों आप सभी को सबसे पहले तो दीपावली की हार्दिक शुभकामनाएं। दोस्तों आइए दीपावली को सेलिब्रेट करते हैं अपने शरीर की हेल्थ को सही करके, इस शुगर रोग से हमेशा के लिए छुटकारा पाकर इस दीपावली पर। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको इस शुगर की बीमारी का एक ऐसे चमत्कारी नुस्खे को आपको बताएंगे जिसका प्रयोग करके आप अपनी इस बीमारी से हमेशा हमेशा के लिए छुटकारा पा सकते हैं और अपने शरीर को बिल्कुल स्वस्थ बना सकते हैं। दोस्तों ये चीनी की बीमारी आजकल बहुत अधिक हो गई है। दोस्तों हर घर में इसका कोई ना कोई मरीज मिल ही जाता है। आज के समय में भारत में ये तेजी से बढ़ती जा रही है और इसका जो मुख्य कारण है वो है आज की हमारी दिनचर्या। दोस्तों हमारी दिनचर्या, हमारा खान-पान ऐसा हो गया है कि ये बीमारी हमारे शरीर को अपना घर बना लेती है और दोस्तों इस एक बीमारी के कारण हमारा पूरा शरीर ही बीमारियों का घर बन जाता है, क्योंकि इस डायबिटीज की बीमारी के कॉम्प्लिकेशन बहुत अधिक है। इस बीमारी के कारण किसी को हार्ट की बीमारी हो जाती है, किसी को किडनी की बीमारी हो जाती है, किसी को लीवर की बीमारी हो जाती है, किसी को पाचन से जुड़ी बीमारी हो जाती है। यानी इस एक बीमारी के कारण ही हमारा पूरा शरीर बीमारियों का घर बन जाता है और हम इसके कॉम्प्लिकेशन को भुगतते रहते हैं। लेकिन दोस्तों आपको घबराने की जरूरत नहीं है, क्योंकि इस दीपावली के खास मौके पर हम आपके लिए एक ऐसा चमत्कारी नुस्खा लेकर आए हैं जिसका प्रयोग करके आप अपनी इस बीमारी से हमेशा हमेशा के लिए छुटकारा पा सकते हैं। तो चलिए दोस्तों जानते हैं उस चमत्कारी नुस्खे के बारे में, उस चमत्कारी उपाय के बारे में जो आपके इस रोग को बिल्कुल सही कर देगा। दोस्तों आज की इस वीडियो की जो मुख्य सामग्री है वो है दोस्तों आक। दोस्तों आक के बारे में आपने बहुत बार सुना होगा। हमारे शरीर का ऐसा कोई भी रोग नहीं है एडी से लेकर चोटी तक जिसमें आक का प्रयोग ना होता हो और जिसमें आक एक बहुत अधिक चमत्कारिक रिजल्ट ना देता हो। दोस्तों आक के बहुत सारे गुण हैं। आक को आक, आकड़ा और मधार के नाम से जाना जाता है। दोस्तों चाहे आपके अपने शरीर को दर्द को ठीक करना हो या शुगर रोग का इलाज करना हो या आपके शरीर की बहुत सारी बीमारियों का इलाज करना हो जैसे अस्थमा टाइप, तो दोस्तों आक इन सब में एक महत्वपूर्ण औषधि की तरह काम करती है और आपकी इस समस्या को बिल्कुल जड़ से खत्म कर देती है। लेकिन दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको आक के एक स्पेशल गुण जो डायबिटीज के लिए है उसके बारे में ही चर्चा करेंगे। यानी इस वीडियो में हम सिर्फ आपको डायबिटीज का इलाज बताएंगे कि आक का प्रयोग से आपने डायबिटीज का इलाज करना कैसे है। दोस्तों इसके लिए आपको चाहिए आक का पत्ता। आपको आक का पत्ता लेना है, जैसे कि हम ले रहे हैं आक का पत्ता। अब आपने क्या करना है, आपने इस आक के पत्ते को क्या करना है, पैरों के तलवे पर बांधना है। किसी भी धागे की सहायता से। दोस्तों, अब बहुत सारे मेरे भाइयों के मन में यह रहता है कि हम इसको सीधा बांधे, उल्टा बांधे, किस तरीके से बांधे। तो दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि आप इसको किसी भी तरीके से बांध सकते हैं। ये दोनों ही, चाहे आप उल्टा बांधिए या सीधा बांधिए, दोनों ही तरीके से चमत्कारिक रिजल्ट आपको देता है और आपके इस शुगर लेवल को सही करने का काम करता है। आपने क्या करना है, इस आग के पत्ते को लेकर अपने पैरों के तलवे पर इसको बांधना है और ऊपर से धागे की सहायता से इसको लपेट देना है। उसके बाद कोई भी सॉक्स या जुराब वगैरह लेकर आपने वो डाल लेनी है। और दोस्तों, रात को इसको डालकर आपने ऐसे ही सो जाना है और सुबह आपने इस आग के पत्ते को निकाल देना है। दोस्तों, यदि आप लगातार दो से तीन दिन इसका प्रयोग कर लेंगे तब आपको अपनी शुगर के जो लेवल है उसमें आपको फर्क दिखाई देगा। दोस्तों, आप अपना जब शुगर चेक कराएंगे तब आपको बिल्कुल नॉर्मल मिलेगा। बस आपने एक चीज का ध्यान रखना है, जो सावधानी है वो ये है कि इसका प्रयोग आपको अधिक नहीं करना है। दोस्तों, जैसे ही आपको लगे कि आपका शुगर लेवल बिल्कुल नॉर्मल है तब आप इसका प्रयोग बंद कर दें। अपने खान पान को प्रॉपर रखें, जिससे कि आपको दोबारा शुगर रोग नहीं होगा, ना ही आपका शुगर लेवल बढ़ेगा। आप अपने खान पान को ध्यान रखना ही होगा। इसके साथ में आपको एक काम और करना है, एक चम्मच methi dana और एक चम्मच कलौंजी के बीज लेकर रात भर के लिए एक गिलास पानी में भिगोकर आपने रखने हैं और सुबह बासी मुंह उस पानी को भी पी लेना है और उन कलौंजी और methi dana को भी चबा चबा कर खा लेना है। इससे क्या होगा, जो ये आग का पत्ता है वो तो आपके शुगर लेवल को कम करने का काम करेगा और जो ये methi dana और कलौंजी का पानी है वो इस डायबिटीज की बीमारी के जो भी कॉम्प्लिकेशन होते हैं आपको उन सब से बचा कर रखेगा। तो दोस्तों, देर किस बात की है, आप भी इस नुस्खे को आज ही अपने घर पर प्रयोग करें और इस डायबिटीज की बीमारी का बिल्कुल जड़ से इलाज कर दें। तो दोस्तों, यह थी हमारी वीडियो। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक और शेयर जरूर कीजिए। इसके साथ में आप हमारे चैनल को भी Subscribe कीजिए और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल का आइकॉन है उसको भी दबा दीजिए ताकि आपको हमारी सभी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आती रहे। धन्यवाद।